हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment पर आपका स्वागत है। दोस्तों, नवरात्र पर्व के आठवें दिन का विशेष महत्व होता है। इस दिन को महाअष्टमी या दुर्गा अष्टमी भी कहा जाता है। दोस्तों, 10 अक्टूबर को इस बार यह त्यौहार है दुर्गा अष्टमी का, जो कि माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप की पूजा की जाएगी। नवरात्रि के अष्टमी तिथि को माँ दुर्गा के माँ दुर्गा के माँ महागौरी स्वरूप की उपासना की जाती है। माँ महागौरी का रंग पूर्णतः गोरा होने के कारण ही इन्हें महागौरी या श्वेता अम्बधरा भी कहा जाता है। मान्यता है कि महा माँ महागौरी की पूजा करने से धन व सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। महागौरी गौर वर्ण की हैं और इनके आभूषण और वस्त्र श्वेत रंग के हैं। इनकी उम्र आठ साल की मानी गई है। इनकी चार भुजाएं हैं और वृषभ पर सवार रहने होने के कारण इन्हें वर्षारूढ़ा भी कहा जाता है। सफेद वस्त्र धारण करने के कारण इन्हें श्वेतांबरा भी कहा गया है। माँ महागौरी देवी पार्वती का एक रूप है। पार्वती ने भगवान शिव की कठोर तपस्या करने के बाद उन्हें पति के रूप में पाया था। कथा है कि एक बार देवी पार्वती भगवान शिव से रुष्ट हो गई। इसके बाद वह तपस्या पर बैठ गई। जब भगवान शिव उन्हें खोजते हुए पहुंचे तो वह चकित रह गए। पार्वती का रंग, वस्त्र और आभूषण देखकर उमा को गौर वर्ण का वरदान देते हैं। महागौरी करुणामयी, स्नेहमयी, शांत तथा मृदुल स्वभाव की हैं। माँ गौरी की आराधना सर्व मंगल मंगल्य शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते इस मंत्र से की जाती है। कहा जाता है कि एक बार भूखा शेर उन्हें निवाला बनाने के लिए व्याकुल हो गया, पर उनके तेज के कारण वह असहाय हो गया। इसके बाद देवी पार्वती ने उसे अपनी सवारी बना लिया। माँ के आठवें स्वरूप महागौरी की आराधना करने से धन, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस दिन सुबह उठकर जल्दी जल्दी स्नान कर ले और फिर पूजा के स्थान पर गंगा जल डालकर उसकी शुद्धि कर ले। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। माँ दुर्गा का गंगा जल से अभिषेक करें। माँ को अक्षत, सिंदूर और लाल पुष्प अर्पित करें। प्रसाद के रूप में फल और मिठाई चढ़ाएं। धूप और दीपक जलाकर दुर्गा चालीसा का पाठ करें और फिर माँ की आरती करें। माँ को भोग भी लगाएं। इस बात का ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीज़ों का भोग लगाया जाता है। दोस्तों, नवरात्र पर्व पर दुर्गा अष्टमी के दिन कन्याओं की पूजा की जाती है, जिसे कंचक भी कहा जाता है। इस पूजन में नौ साल की कन्याओं की पूजा करने का विधान है। माना जाता है कि महागौरी की उम्र भी आठ साल की थी। कन्या पूजन से भक्त के पास कभी भी कोई दुख नहीं होता और माँ अपने भक्त पर प्रसन्न होकर मनवांछित फल देती हैं।
आदि शक्ति देवी दुर्गा के आठवें स्वरूप की पूजा करने से सभी ग्रह दोष दूर हो जाते हैं। महागौरी की आराधना से दाम्पत्य जीवन, व्यापार, धन और सुख समृद्धि बढ़ती है। जो भी देवी भक्त महागौरी की सच्चे मन से आराधना व पूजा अर्चना करते हैं, उसकी सभी मुरादें पूरी करती है। पूजा के दौरान देवी को अर्पित किया गया नारियल ब्राह्मण को देना चाहिए। देवी पार्वती का जन्म राजा हिमालय के घर हुआ था। आठ वर्ष की उम्र में ही उन्हें अपने पूर्व जन्म की घटनाओं का आभास हो गया। तब से वह भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए तपस्या शुरू कर दी थी। तपस्या से देवी पार्वती को महान गौरव प्राप्त हुआ था, इसलिए उनका नाम महागौरी पड़ा। इस दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। बाकी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको दुर्गा अष्टमी से जुड़ी सारी जानकारी दे दी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें। कमेंट सेशन में आप लोग जय माता दी लिखना ना भूलें। और दोस्तों, ऐसी ही वीडियो पाने के लिए आप लोग मेरे चैनल या page RK mix entertainment को सब्सक्राइब या फॉलो करना ना भूल दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।